हेलो जी, मैं आपकी अपनी village blogger sikha और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ, थोड़ी सी ठीक नहीं हूँ क्योंकि ये देखिए मैंने जैकेट वगैरह डाल रखी है। सुबह सुबह मुझे ना थोड़ी सी ठंड लग रही थी अंदर से, जैसे बुखार वगैरह, तो अभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अभी उतार दूंगी कुछ टाइम बाद, थोड़ी सी अच्छी वाली धूप निकल आए। और आज ना बादल भी निकल रहे हैं हमारे यहाँ, ऐसा लग रहा है कि बारिश होगी, थोड़ी थोड़ी बादल मतलब आ रहे हैं वाइट वाइट से। और लिपाई करनी है क्योंकि सब लोग बहुत ज़्यादा होली खेले थे। ये देखिए रंग वगैरह पूरे दीवार पे, घर पे, मतलब ज़मीन पे ना अच्छा नहीं लग रहा है, नीला नीला सा। और आप लोगों ने वीडियो में देखी होगी कितना मतलब होली खेले थे हम लोग, कितनी ढेर सारी। और मैंने तो गुलाल से ही खेली थी, लेकिन बगल में एक भाभी थी ना, उन्होंने लाके में जीजू जी के ऊपर रंग डाल दिया, उसी की वजह से पूरा फैला हुआ है। अभी मैं लिपाई करने जा रही हूँ, बहुत दिन मतलब हो गए। और मिट्टी के घर है तो सप्ताह में हम लोग लिपाई करते हैं तो अच्छा रहता है। तो अभी मैं जा रही थी और चाय नाश्ते का बर्तन भी धुलना है। मैंने नाश्ता वास्ता तो कर लिया है, इसीलिए मैं काम करने जा रही हूँ। पता है जब मुझे भूख लगती है ना तो कुछ भी नहीं सोचता, मैं पहले नाश्ता करती हूँ, खाना खाती हूँ, फिर मैं काम में जुटती हूँ। तो अभी मैंने नहाया नहीं है, लिपाई करूँगी उसके बाद मैं नहाऊंगी। और मक्खियाँ कितनी ज़्यादा परेशान कर रही है ना। और मैंने नहा लिया था दोपहर में, और पता है मैंने लिपाई नहीं की थी, अभी अभी मैं सो के उठ रही हूँ कुछ टाइम पहले। और ये देखिए बिल्कुल भी मतलब कुछ टाइम पहले उठी हूँ, इसलिए सोया जैसा नहीं लग रहा है, आ, क्योंकि आधे घंटे हो गए हैं मुझे उठे। मैं उठी फिर कुछ टाइम फ़ोन ही चला रही थी, और मेरी सना भी उठी है मेरे कुछ टाइम बाद। ये देखिए अभी पालने में आराम से लेटी हुई हो। भैया ओए बाबू इधर देख ही नहीं रही है सना। और अभी आराम से दीदी भी उधर अंदर लेटी हुई है, और मैं अभी जा रही थी लिपाई करने। मम्मी बोली कि लिपाई कर लो जल्दी जल्दी, क्योंकि डेली मुझे काम करते करते ना पाँच और ये साढ़े पाँच बज जाते हैं। तो मम्मी बोली कि अभी से शुरू करो काम और जल्दी से दूसरे टाइम होते होते काम ख़त्म कर लो सारा। तो मैं जा रही थी लिपाई करने, थोड़ा सा दो ही रूम में लिपाई करनी है, उधर नहीं करनी है, आंगन में और किचन में नहीं करनी, इधर दो रूम में करनी है मुझे। तो मैं जल्दी से लिपाई कर लेती हूँ और बर्तन साफ़ करना है, झाड़ू लगाना है, और फिर शाम का खाना पीना होगा, वही डेली वाला नाश्ता वास्ता। तो चलिए जल्दी जल्दी लिपाई कर लेती हूँ। मम्मी गई हैं अभी पीछे साइड, और पहले मुझे झाड़ू लगाना है। और बाहर देखिए तो कितना ज़्यादा फैला हुआ है मेरे, अब तो पत्तियाँ नहीं गिरती, और अब तो पत्तियाँ नहीं गिरती, सीख जैसे उसमें पीपल से कुछ गिरते हैं ऐसे लंबे लंबे से, उन्हीं को साफ़ करना है। जल्दी से मैं साफ़ कर लेती हूँ। मैंने सारा काम ख़त्म कर दिया और लिपाई भी मैंने कर दी है। ये देखिए इधर, और ये देखिए दीदू ने पॉलिश लगा रही हैं बैठ के अभी आराम से।
और लिपाई करने के बाद देखिए घर कितना ज़्यादा साफ़ लगने लगा और बर्तन भी मैंने अभी देखिए किचन में नहीं रखा है, रखने जा रही हूँ और फिर बनाऊँगी चाय वगैरह। अभी मेरे यहाँ ना लाइट नहीं आई है, लाइट तब तक में आ जाएगी, हम लोग तब से आ, कुछ और काम कर लेते हैं। मक्खियाँ पता है इतना ज़्यादा परेशान करके रखी है, मैं जब से बर्तन धुल रही थी ना मुझे इतना मच्छर काटा, इतना मच्छर काटा, मैं क्या बताऊँ। और अभी भी काट रहे हैं तो मैं जा रही हूँ उस वाले रूम में और उधर चलती हूँ बैठती हूँ, वरना ना मच्छर मुझे खा खा के ना आधा ख़त्म कर देंगे बहुत ज़्यादा, वरना पता है पैर सो जाता है अगर ये लोग काटते रहते हैं तो। और फिर शाम के छः बज गए थे तो मम्मी बोली कि जाओ चाय पका दो। फिर दीदी मम्मी साथ में कुछ बातें कर रहे थे और बगल में सना भी मच्छरदानी में लेटी हुई थी। पता है मेरे यहाँ इतने ज़्यादा मच्छर हैं ना, जब सना आई थी ना तो सना का फेस एकदम ग्लो कर रहा था और ग्लो तो अभी भी करता है, लेकिन ना मच्छर काट काट के पूरा रेड कर दिए हैं गाल, एक गाल में बहुत ज़्यादा ही मच्छर काटे हैं। फिर मैंने चाय पकाया और जल्दी से मम्मी दीदी और ख़ुद के लिए चाय लेके आई जल्दी से। और टाइम भी बहुत जल्दी बढ़ता है, पता ही नहीं चलता कब आठ बज गए कब नौ बज गए। मुझे ना खाना बनाते बनाते नौ बज जाते हैं, फिर सबको खिलाना पिलाना, जल्दी से बर्तन वर्तन साफ़ करना, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है धीरे धीरे। और चाय के साथ मैं नमकीन लेके आई थी तो उसमें स्पून ही नहीं था। मम्मी बोली कि कैसे खाओगी, फिर मैं दौड़ के गई जल्दी से स्पून लाने के लिए और फिर स्पून लेके आई तो सब लोग फिर चाय नमकीन साथ में खाए। और आइए आप लोग भी चाय पी लीजिए। जब से दीदी आई हैं मुझे बहुत ही मज़ा आता है। पता है आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं बहुत ज़्यादा काम करवाती हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। मतलब कि हम लोग बहुत दिन के बाद साथ में मिलते हैं ना तो इतनी बातें करते हैं, मम्मी मेरी ऊब जाती है कि कितना बातें करते हो तुम लोग, लेकिन बात है कि ख़त्म ही नहीं होती, पता नहीं क्यों। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक साथ में ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और आप लोग अपना ख्याल रखिएगा अच्छे से। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।